दोस्तों, क्या आपके मोबाइल में battery जल्दी जल्दी खत्म हो जा रहा है? internet बहुत ही स्लो चल रहा है, चाहे 4G हो या फिर 5G बहुत ही स्लो चल रहा है। तो बस आपको क्या करना है, अपने फ़ोन के अंदर ये जो Developer Option होता है ना, इसे ओपन करना है और जो जो सेटिंग इस video के अंदर मैं बताऊंगा उसे बस आपको अपने मोबाइल में कर लेना है। जिसके बाद दोस्तों एक बार चार्ज करोगे अपने मोबाइल को ना, तो तीन से चार दिन तक आपके फ़ोन का battery चलेगा। साथ में दोस्तों जो internet speed है ये भाई एकदम रॉकेट जैसा हो जाएगा। सही सुना गाइस आपने, इतना फास्ट चलेगा ना कि आप देख करके चौंक जाएंगे। सिर्फ आपको करना क्या है, इस Developer Option के अंदर जो जो सेटिंग बताऊंगा उसे करना है। जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं, एक नहीं यहां पर भाई बहुत सारे सेटिंग है जिससे आपके फोन का पूरा का पूरा परफॉर्मेंस ही बढ़ जाएगा, यानी कि battery और internet के लिए। तो कौन-कौन सा सेटिंग दोस्तों आपको इस Developer Option के अंदर करना है, कैसे आप internet speed बढ़ाएंगे, कैसे आप battery बैकअप बढ़ाएंगे, जानना चाहते हैं तो इस video को लाइक कर दो एंड कंटिन्यू गाइस इस video को देखते रहो। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ आखिर डेवलपर सेटिंग को कैसे आप इनेबल करेंगे और उसके अंदर कौन-कौन सा ऐसा सेटिंग आप करेंगे जिससे आपके फ़ोन का battery बैकअप भी बढ़ जाएगा और internet speed भी काफ़ी तेज हो जाएगा। ठीक है, तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन का ये जो सेटिंग होता है इसे ओपन कर लेना है। ठीक है, सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पर नीचे आना है। यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा अबाउट फोन। हमारे फ़ोन में ऊपर दिया हुआ है, हो सकता है ये सेटिंग आपके फ़ोन में नीचे हो। ठीक है, तो इसी अबाउट फोन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा M I U I version. हो सकता है आपके फ़ोन में बिल्ड नंबर हो। ठीक है, तो सिंपली आपको इसी के ऊपर ना सात से आठ बार क्लिक करना है, फिर जाके दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर जो डेवलपर सेटिंग होता है ये इनेबल हो जाएगा। ठीक है, तो हमारे फ़ोन के अंदर ये इनेबल हो गया है। इनेबल होने के बाद वो सेटिंग आपको देखने को मिल जाता है एडिशनल सेटिंग के अंदर या फिर एडवांस सेटिंग के अंदर या फिर सिस्टम सेटिंग के अंदर। ठीक है, तो आपको चेक करना है आपके फ़ोन में किस नाम से सेटिंग है। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहीं पर दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा Developer Option, तो इसे ही दोस्तों आपको ओपन कर लेना है। ठीक है, तो फाइनली हमने अपने फ़ोन में जो Developer Option है इसे इनेबल कर दिया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। इनेबल करने के बाद अब जो जो सेटिंग मैं बताने जा रहा हूँ उसे ध्यान से आपको करना है, जिससे दोस्तों आपके फ़ोन का battery बैकअप बढ़ेगा और साथ में जो internet speed है वो भी बढ़ जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहला सेटिंग करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ से स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है और यहीं पर दोस्तों आपको देखने को मिल जाता है ऑटोमेटिक सिस्टम अपडेट। आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी जो ऑटोमेटिक सिस्टम अपडेट है, जब भी हमारे फ़ोन में कोई भी अपडेट आएगा, ठीक है, हमारे फ़ोन का कोई भी अपडेट आएगा ना, ऑटोमेटिकली दोस्तों डाउनलोड हो जाएगा और अपडेट हो जाएगा, हमें पता भी नहीं चलेगा क्योंकि हमने यहाँ पर ऑटोमेटिक सिस्टम अपडेट को इनेबल कर रखा है।
अब इससे नुकसान ये होता है दोस्तों, कई बार आजकल देखा ही आपने कि जो अपडेट आ रहे हो हमारे फ़ोन के लिए सूटेबल नहीं होते, है ना। एक दो बार अपडेट आता है और हमारे फ़ोन का बैटरी लाइफ ख़राब हो जाता है। कई कई मोबाइल की स्क्रीन पर आपने देखा होगा लाइन आ जाती है, पूरा स्क्रीन ब्लैंक हो जाता है, या फिर फ़ोन ओवर हीट होने लगता है, गर्म होने लगता है, काफ़ी सारी दिक्कतें आती है, है ना। तो ऐसे में कभी भी ये जो ऑटोमेटिक सिस्टम अपडेट है इसे आपको ऑन करके नहीं रखना है। कोई भी अपडेट आएगा मैनुअली आपको चेक करना है, अगर अपडेट सही है तो आप अपने फ़ोन में अपडेट कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि भाई अपडेट में कोई गड़बड़ी है तो आपको कभी भी अपडेट नहीं करना है, आपको वेट करना है जब तक वो फिक्स ना हो जाए, समझ रहे हो। नहीं तो आपके फ़ोन का जो बैटरी लाइफ है वो पूरी तरह से ख़राब हो जाएगा। तो ये सेटिंग दोस्तों आपको करना है अपने फ़ोन के बैटरी लाइफ को बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो ये पहला सेटिंग हो गया। जिसके बाद दोस्तों अब दूसरे नंबर का सेटिंग करने के लिए आपको यहाँ से स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ चले आना है, ठीक है। जैसे आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको दूसरे नंबर का सेटिंग देखने को मिल जाएगा, जो कि है वाईफाई स्कैन थ्रॉटलिंग। अब इसे दोस्तों आपको ध्यान नहीं देना है, इसके नीचे जो लिखा हुआ है वो ध्यान देना है। यहाँ पर लिखा हुआ है reduce battery drain and improve network performance, यानी कि अगर आप इस सेटिंग को यहाँ से इनेबल करते हैं तो ये दोस्तों जो Battery Drain Problem है, यानी कि ऑटोमेटिक जो बैटरी खत्म हो जाती है उसे ये रिड्यूस कर देगा, कम कर देगा, खत्म कर देगा, ठीक है। और दूसरा ये आपके फ़ोन का जो नेटवर्क परफॉर्मेंस है उसे इंक्रीज कर देगा, इंप्रूव कर देगा, समझ रहे हो। तो इस सेटिंग को आपको फटाक से अपने फ़ोन के अंदर इनेबल कर देना है। इससे दोस्तों Internet Speed भी काफ़ी फास्ट हो जाएगा और जो बैटरी है वो भी लंबे समय तक चलेगा, क्योंकि अब आपके फ़ोन का जो बैटरी है वो ड्रेन नहीं होगा, समझ रहे हो। तो ये सेटिंग आपको यहाँ से इनेबल कर देना है। ये दूसरे नंबर का काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग है, ठीक है। ये सेटिंग करने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ से स्क्रॉल डाउन करना है और तीसरे नंबर का अब आपको सेटिंग करना है, ठीक है। तीसरे नंबर का सेटिंग यहाँ पर हमने पहले से ही इनेबल कर रखा है क्योंकि हम इसे भाई यूज करते हैं, ठीक है। और ये सेटिंग का नाम है always keep mobile data on. यानी कि दोस्तों अगर आप यहाँ पर डिस्क्रिप्शन पढ़ेंगे ना तो यहाँ पर साफ-साफ लिखा है कि अगर मान लीजिए वाईफाई आप यूज़ कर रहे हो, अचानक से दोस्तों आपको डाटा की जरूरत पड़ी तो आपको मैनुअली भाई वो नहीं करना पड़ेगा, है ना, ऑटोमेटिकली ये स्विच कर देगा। ऑलवेज यहाँ पर लिखा हुआ है always keep mobile data on, और इससे जो नेटवर्क की परफॉर्मेंस है ना वो भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो जाता है, काफ़ी फास्ट हो जाता है, समझ रहे हो। यानी कि अगर आप मोबाइल में डाटा यूज़ करते हो और इस सेटिंग को यहाँ से इनेबल कर देते हो तो आपके फ़ोन का जो Internet Speed है, जो नेटवर्क की क्वालिटी है ना, वो काफ़ी ज़्यादा बोल सकते हो इंप्रूव हो जाएगा। तो इस सेटिंग को आपको यहाँ से ज़रूर से ज़रूर ऑन करना है। इससे दोस्तों Internet Speed भी फास्ट हो जाएगा और नेटवर्क भी आपके फ़ोन में हमेशा फुल रहेगा, समझ रहे हो। तो इस सेटिंग को आपको यहाँ पर मिस नहीं करना है, इसे आपको इनेबल कर देना है। जिसके बाद अब आपको यहाँ से स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है, ठीक है, फोर्थ नंबर का सेटिंग करने के लिए, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर नीचे आते हैं। जैसे आप यहाँ से नीचे आते हैं तो आपको देखने को मिल जाएगा फोर्थ नंबर का सेटिंग, मैं आपको दिखा देता हूँ।
वो यहाँ पर दिया हुआ है दोस्तों बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब ये जो बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट है वो क्या है मैं समझाता हूँ। अब हमारे फ़ोन में बहुत सारे ऐप होते हैं, तो अक्सर आपने देखा होगा हम अपने फ़ोन में एक के अलावा कई एप्लीकेशन को यहाँ पर बैकग्राउंड में ओपन करके छोड़ देते हैं। छोड़ देते हैं इसका मतलब यह है कि वो सभी एप्लीकेशन हमारे फ़ोन के बैकग्राउंड में चल रहे होते हैं और चल रहे होते हैं तो हमारे फ़ोन का जो बैटरी है ना वो काफ़ी तेज़ी से यूज़ करते हैं, हमारे फ़ोन का जो internet है वो भी यूज़ करते हैं, समझ रहे हो। तो उसे रोकने के लिए, उसे बंद करने के लिए आपको ये सेटिंग यहाँ पर करना है, इसीलिए यहाँ पर इसका नाम दिया गया है बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। यहाँ पर आप एक लिमिट सेट कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको इसी के ऊपर क्लिक करना है और ये स्टैंडर्ड लिमिट पर सेट होगा, तो इसे आपको क्या कर देना है, एट मोस्ट वन प्रोसेस पर सेट कर देना है। इसका मतलब यह है कि जो एप्लीकेशन आप करंट टाइम में अपने स्क्रीन पर इस्तेमाल कर रहे होंगे सिर्फ वही दोस्तों रन होगा, उसके अलावा कोई भी ऐप आपके फ़ोन के बैकग्राउंड में रन नहीं होगा। तो ये फोर्थ नंबर का सेटिंग आपको यहाँ पर करना है बैटरी बैकअप को बढ़ाने के लिए, साथ में internet को बचाने के लिए, समझ गए। अब यहीं पर दोस्तों आपको फिफ्थ नंबर का भी सेटिंग करना है, जो कि यहाँ पर नीचे की तरफ ही दिया हुआ है, show background A N R S, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब ये है क्या मैं समझाता हूँ अच्छे से, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है show app not responding dialog for background apps, यानी कि अगर आपके फ़ोन में कोई भी एप्लीकेशन बैकग्राउंड में रन करता है तो ये मतलब कि आपके फ़ोन का जो सिस्टम है ना, ऐप नॉट रिस्पॉन्डिंग ऐसा डायलॉग उसे शो करेगा, यानी कि वो रन नहीं होने देगा, उसे रोक देगा, समझ रहे हो। तो ये जो सेटिंग है अगर आप यहाँ से मान लीजिए अपने फ़ोन के अंदर ऑन कर देते हो, जैसे हमने अपने फ़ोन के अंदर ऑन कर दिया, अब कोई भी एप्लीकेशन ना आपके फ़ोन के बैकग्राउंड में चाहेगा रन करना ना तो भी दोस्तों रन नहीं कर सकता, क्योंकि आपने यहाँ पर इस सेटिंग को यहाँ से इनेबल कर रखा है, समझ रहे हो। यानी कि इस सेटिंग को ऑन करने का फ़ायदा ये है कि आपके फ़ोन का जो बैटरी है वो भाई कई दिन तक चलेगा, यानी कि बैकग्राउंड में कोई भी एप्लीकेशन रन नहीं करेगा। नहीं तो आपने देखा होगा जितने ऐप हम अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करके रखते हैं ना, ये सभी का जो छोटा-छोटा अपडेट आता है भाई ऑटोमेटिकली ये अपडेट हो जाते हैं, है ना, हमें पता भी नहीं चलता, ऑटोमेटिकली नोटिफिकेशन आता रहता है हमारे फ़ोन में। कोई भी एप्लीकेशन आपने डाउनलोड कर लिया है तो आप देखते होंगे उसे ओपन भी नहीं करेंगे, उसका नोटिफिकेशन, उसका जो मैसेज है वो सब आपको आता रहेगा। तो उसे दोस्तों बंद करने के लिए आपको इस सेटिंग को यहाँ पर कर लेना है जो मैंने यहाँ पर आपको बताया है, ठीक है। तो ये पांच सेटिंग आपको इस Developer Option के अंदर करना है, जिससे दोस्तों आपके फ़ोन का जो नेटवर्क परफॉर्मेंस है वो भी बढ़ जाएगा, यानी कि फास्ट internet चलेगा और बैटरी भी कई दिन तक चलेगा। तो अगर आपको दोस्तों यह ट्रिक, यह video पसंद आया तो प्लीज़ यार इस video को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, बाय बाय एंड टेक केयर।